Okay so hello everyone, welcome to the HOMEO MEDICOS YouTube channel. तो आज हम लोग अपना organon का नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे -inductive logic and Homeopathy, ठीक है। ओके, सो इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि uh, जो है Homeopathy जो है वो -inductive logic पे कैसे बेस्ड है, किस तरीके से और उसके प्रिंसिपल्स पे बेस्ड है, इसमें इसके बारे में। ओके, सो यहाँ पे है इस पैरा में कि जो Homeopathy है, नॉर्मल सी चीज़ बताई गई है कि Homeopathy जो है वो कुछ जिन प्रिंसिपल्स पे है ना कंस्ट्रक्टेड है, वो -inductive logic के प्रिंसिपल्स पे कंस्ट्रक्टेड है, ठीक है। और जो है ये बताया गया है। और नेक्स्ट ये है कि जो बर्थ ऑफ Homeopathy है वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है इसका, एक -inductive logic का, ठीक है। क्योंकि सिंपल सी चीज़ है भाई, Homeopathy जो है ना -inductive logic पे बेस्ड है, उसके रूल्स पे बेस्ड है, तो इसी वजह से जो बर्थ ऑफ Homeopathy है वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है -inductive logic का, ठीक है। और अब हम देखते हैं कि -inductive logic पे कैसे बेस्ड है Homeopathy। -inductive logic की क्योंकि है ना चार स्टेप्स होते हैं ना, तो उन चार स्टेप्स को Homeopathy कैसे फॉलो करती है उसके बारे में बताया गया है। ओके, और जो -inductive logic का जो पहला स्टेप है, ठीक है, वो हमने पढ़ा था ना कि एग्जैक्ट ऑब्जर्वेशन, ठीक है। तो एग्जैक्ट ऑब्जर्वेशन क्या होता है, ठीक है, उसके बारे में। और देखिए जो हैनीमैन थे वो बहुत ज़्यादा एक कीन ऑब्जर्वर थे, ठीक है, और उन्होंने अपनी रीजनिंग और अपनी ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे जो ऑर्थोडॉक्स मेडिकल सिस्टम था उसको बोल दिया था कि है ना कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा क्रूल है और हार्मफुल है, ठीक है। यानी कि जो आ, मैं पहले बता दूं, यहाँ पे जो ऑर्थोडॉक्स मेडिकल सिस्टम कहा गया है वो एलोपैथिक सिस्टम को कहा गया है, जो उसके जो मास्टर हैनीमैन के टाइम पे प्रैक्टिस होता था। ओके, तो उन्होंने अपने एक्सपीरियंस एंड ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे ये कहा था कि जो ऑर्थोडॉक्स मेडिकल सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा क्रूल है, है ना, और हार्मफुल है, ठीक है। तो इस वजह से उन्होंने क्या किया था कि अपनी जो प्रैक्टिस है वो छोड़ दी थी, ठीक है, क्योंकि उनको वो सही नहीं लगी थी। लेकिन क्या था कि अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए उन्होंने जो है ट्रांसलेशन का काम करना शुरू कर दिया था। ट्रांसलेशन मीन्स ये कि मतलब एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में बुक्स का ट्रांसलेशन। ओके, जब हैनीमैन जो थे आ, मतलब है ना ट्रांसलेट कर रहे थे, जब एक टाइम था जब हैनीमैन ट्रांसलेट कर रहे थे डॉक्टर कोलिंस की है ना मटेरिया मेडिका को, ठीक है। तो जब है ना वो कोलिंस की मटेरिया मेडिका को ट्रांसलेट कर रहे थे तो उन्होंने वहाँ पे एक है ना एक छोटे से फुटनोट में एक चीज़ पढ़ी कि जो सिनकोना बार्क है वो क्योर कर देती है मलेरिया, क्योंकि जो है वो उसकी बिटरनेस की वजह से, उसकी कड़वाहट की वजह से, ठीक है। तो हैनीमैन जो थे इस चीज़ को लेके कुछ ज़्यादा खास इम्प्रेस्ड नहीं थे, या फिर उन्हें ये चीज़ है ना कुछ खास अच्छी नहीं लगी थी कि ऐसा कैसे हो सकता है, ठीक है। तो भले ही है ना उनका जो काम था वो है ना बुक को ट्रांसलेट करना था, लेकिन हैनीमैन को ये बात लगी तो जो है हैनीमैन ने क्या किया, मास्टर हैनीमैन ने, कि उन्होंने इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करना चाहा और ये पता करना चाहा कि इसके पीछे क्या साइंस है या इसके पीछे क्या सच है, ठीक है।
तो इसी वजह से है ना, और इसी उन्होंने फिर ऑब्जर्व किया, इन्वेस्टिगेट किया, उस पर रिसर्च की, ठीक है, एंड इसी इंटेलिजेंट ऑब्जर्वेशन की वजह से फिर एट the end जो है Homeopathy का बर्थ हुआ, ठीक है। जैसे आप सबको तो पता ही होगा जो है ना उन्होंने चाइना को लेके है ना एक्सपेरिमेंटेशंस पूरा किया था, और ठीक है, तो इसी के बेसिस पे फिर Homeopathy का बर्थ हुआ, ठीक है, उनकी इसी ऑब्जर्वेशंस पे। ओके, then है सेकंड स्टेप है जो कि -inductive logic का, वो था करेक्ट इंटरप्रिटेशन, यानी कि आपको है ना मतलब सही तरीके से आ, समझाना आना चाहिए लॉजिकली, ठीक है। तो करेक्ट इंटरप्रिटेशन का क्या था कि आ, जो हैनीमैन थे है ना, उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले जब उसके बारे में उन्होंने इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया तो हैनीमैन ने क्या किया कि सबसे पहले जो सिनकोना बार्क थी है ना, उसको अपनी बॉडी, उसको लेके अपनी उसको ले, उसके क्या इफेक्ट होते हैं उस चीज़ को लेके अपनी बॉडी पे ही एक्सपेरिमेंटेशन है ना शुरू किए, ठीक है। और वो इस चीज़ है ना अपनी बॉडी पे ही है ना एक्सपेरिमेंटेशन शुरू किए, और then वो इस चीज़ पे कन्विंस हुए कि जो सिनकोना बार्क है है ना, वो उसमें कैपेसिटी होती है मलेरिया लाइक सिम्टम्स प्रोड्यूस करने के in the healthy human body, ठीक है। उन्होंने अपने ऑब्जर्वेशन से ये देखा कि जो है ना कि जो सिनकोना बार्क है वो हेल्दी ह्यूमन बॉडी में जो है मलेरिया लाइक है ना सिम्टम्स प्रोड्यूस करती है। उन्होंने पहली चीज़ तो ऑब्जर्वेशन ये देख ली, ठीक है। फिर उन्होंने क्या किया कि अपने जो एक्सपीरियंस को एज अ पर्टिकुलर प्रेमाइस मानते हुए है ना, उन्होंने जो है सेम चीज़ है ना अपने साथियों पे भी है ना, अपने दोस्त लोगों पे भी है ना ट्राई की कि उन्हें भी है ना जो सिनकोना बार्क है ना दे के देखा है ना, तो उन्होंने ये पाया कि उनमें भी जो है ना मलेरिया, हेल्दी ह्यूमन बींग्स थे, उनमें भी है ना मलेरिया के सिम्टम्स आने लगे, ठीक है। तो फिर उन्होंने क्या किया कि जितने भी एक्सपीरियंस थे उनके, उनके दोस्तों के बहुत सारे है ना, तो या जो जिनको भी उन्होंने दिया प्रूवर्स को, तो उनके सभी के एक्सपीरियंस को बेस को उन्होंने एक पर्टिकुलर प्रीमाइस मानते हुए वो इस कंक्लूजन पे पहुँचे, जनरल इन्फ्रेंस पे पहुँचे या कंक्लूजन पे पहुँचे कि जो है जो सिनकोना बार्क है ना वो मलेरिया लाइक है ना सिम्टम्स प्रोड्यूस करता है, है ना, और जो है वो इस वजह से क्योर करता है क्योंकि जो सिनकोना बार्क है वो मलेरिया लाइक सिम्टम्स प्रोड्यूस करता है हेल्दी ह्यूमन बींग्स में, इस वजह से क्योर करता है, ना कि वो इस वजह से क्योर करता है कि भाई वो बिटरनेस की वजह से, कड़वाहट की वजह से, ठीक है। तो उन्होंने ये चीज़ जो है ऑब्जर्व की। ओके, देन थर्ड स्टेप होता है रेशनल एक्सप्लेनेशन। अब रेशनल एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या है, देखो रेशनल एक्सप्लेनेशन में क्या था कि जब हैनीमैन ने ये ऑब्जर्व कर लिया एक्सपेरिमेंटेशन से कि भाई जो सिनकोना बार्क है वो मलेरिया लाइक सिम्टम्स प्रोड्यूस कर रही है, इस वजह से जो है वो ठीक कर रही है, ठीक है, ये उन्हें तो पता चल गया, लेकिन ये चीज़ है कि उन्होंने दूसरों को समझाना था या जो एक All over the medical field है ना, उन्हें ये चीज़ समझानी थी, तो उन्हें उस चीज़ को लेके और ज़्यादा प्रिसाइज होना था और ज़्यादा एक मजबूत बेस चाहिए था, ठीक है। वो ऐसे ही जाके ना मेडिकल सोसाइटी में जाके इस चीज़ को नहीं प्रूव कर सकते थे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया कि without wasting without making a hasty decision, मतलब ज़्यादा जल्दबाजी ना करते हुए हैनीमैन ने क्या किया कि सबसे पहले मेडिकल लिटरेचर पढ़ना शुरू किया। और जब उन्होंने मेडिकल लिटरेचर पढ़ना शुरू किया तो उन्होंने ये चीज़ पाया कि एक लॉ ऑफ सिमिलिया नाम की एक चीज़ है, है ना, जो कि हमारे इंसेस्टर्स जो है यूज़ करते थे, है ना, और इसके बारे में हमें बताया था हमारे प्रेडिसेसर्स ने, जैसे हिपोक्रेट्स ने, पैरासेल्सियस ने, स्टॉल ने, है ना, और इन्होंने बताया भी था। और इन्होंने ये जो हमारे प्रेडिसेसर्स थे ये सारे, है ना, इन्होंने कभी ना कभी जो है ये लॉ ऑफ सिमिलिया यूज़ भी किया था, ठीक है। तो हैनीमैन ने ये चीज़ देखी लिटरेचर में। फिर हैनीमैन ने सोचा कि जो है ना कि मैं इस चीज़ को अप्लाई करूँगा मेडिकल सब्सटेंसेस पे भी, लॉ ऑफ सिमिलिया को मैं जो है मेडिकल सब्सटेंसेस पे भी, है ना, मतलब मैं अप्लाई करना अप्लाई करके देखना चाहता हूँ, ठीक है। तो फिर उन्होंने क्या किया कि उन्होंने वेरियस बहुत सारे ड्रग्स की, है ना, जो है प्रूविंग की, है ना, मतलब जो है अपने ऊपर, अपने, है ना, साथ वाले दोस्तों के ऊपर, है ना, और कुछ और हेल्दी ह्यूमन बींग्स के ऊपर, है ना, है ना, based on law of similia, ठीक है। और जो है उनको जो है यूनिवर्सल रिजल्ट्स मिले, यानी कि यूनिवर्सल रिजल्ट्स का मतलब ये है उन्होंने सब में ये चीज़ देखी कि जो ड्रग्स वो दे रहे हैं वो अगर वो किस तरीके के सिम्टम्स है ना प्रोड्यूस कर रहा है। अगर वो मलेरिया के लिए है ना कोई ड्रग को दे रहे हैं तो मलेरिया हेल्दी ह्यूमन बीइंग में मलेरिया लाइक सिम्टम्स प्रोड्यूस कर रहा है। अगर वो डायरिया के लिए किसी ड्रग की है ना वो प्रूविंग को चेक करें तो वो डायरिया के सिम्टम्स है ना दे रहा है, या कोई भी ड्रग जिस मेडिसिन के से मतलब जिस डिजीज़ के सिम्टम दे रहा है वो डिजीज़ को वो क्योर कर दे रहा है। तो उन्होंने ये चीज़ देखी कि ये चीज़ तो यूनिवर्सल है कि भाई मेडिसिन जो है जो सिम्टम्स है ना डिजीज़ के प्रूव मतलब है ना शो करती है हेल्दी ह्यूमन बीइंग में, वो मेडिसिन जो है उस डिजीज़ को क्योर कर देती है, ठीक है। उन्होंने ये चीज़ देखी। तो then फिर जो है इसके बेसिस पे वो इस फाइनल कंक्लूजन पे पहुंचे कि भाई ऐसा ही होता है और ये चीज़ साइंटिफिकली भी प्रूवन है, है ना, मतलब जो है लिटरेचर में भी ऐसी दी गई है, तो ये सही चीज़ है। एंड इसी के बेसिस पे उन्होंने बाद में जो है लॉ ऑफ Homeopathy दिया, ठीक है, similia similibus curentur, let like be cure by like, okay. Then फिर जो चौथा स्टेप है, चौथा स्टेप है साइंटिफिक कंस्ट्रक्शन। साइंटिफिक कंस्ट्रक्शन में क्या है कि जो हैनीमैन थे उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंटेशंस के बेसिस पे, है ना, अपनी रिसर्च के बेसिस पे और जो लिटरेचर है ना उन्होंने पढ़ी थी उसके बेसिस पे हैनीमैन ने इस चीज़ को कॉन्फिडेंटली कहा कि जो मेडिसिन्स हैं, ठीक है, वो मेडिसिन जो कि है ना सिमिलर डिजीज, मतलब है ना वो मेडिसिन ना मेडिसिन जो है वो क्योर करती हैं डिजीज, क्योंकि वो सिमिलर सिम्टम्स है ना प्रोड्यूस करती हैं डिजीज जैसे in the healthy human being, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, उन्होंने ये चीज़ फिर है ना मतलब है ना जानी और उन्होंने कॉन्फिडेंटली कही ये चीज़ कि मेडिसिन जो है ना वो सिमिलर सिम्टम्स प्रोड्यूस करती हैं in the healthy human beings, इसी वजह से वो मेडिसिन जो है वो डिजीज को क्योर करती हैं, ठीक है।
और छः साल के एक्सपेरिमेंटेशन के बाद इन द ईयर 1796 हैनीमैन जो थे उन्होंने इस चीज़ पे एक नोट लिखा, एक एसे लिखा, है ना, और उस एसे का नाम था an essay on a new principle for ascertaining the curative effect of drugs and some examinations on the previous principles. Okay, एक नोट लिखा, एक एसे लिखा जिसमें उन्होंने बताया इसके बारे में, लॉ ऑफ सिमिलिया के बारे में और कैसे ये है ना काम करता है और इस चीज़ के बारे में। ओके, और एक नई क्यूरे मतलब है ना ये मेडिसिन कैसे काम करती है इस तरीके के बारे में, ठीक है। ओके, सो वी, तो इसमें लास्ट लाइन में यही है कि अगर हम हैनीमैन के जो एक्सपेरिमेंट को अगर हम इंडिविजुअल पर्टिकुलर प्रमाइस मानते हैं और जो लॉ ऑफ सिमिलिया को हम लोग है ना जनरल कंक्लूजन मानते हैं, तो इसका, इससे हमें ये चीज़ दिखती है कि जो Homeopathy है वो -inductive logic पे बेस्ड है, ठीक है। अब नेक्स्ट topic है कि application of logic in homeopathic practice. इसमें ये दे रखा है कि हम लोग जो है लॉजिक को है ना होम्योपैथिक प्रैक्टिस में कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें उसके बारे में बताया गया कि भाई जो हम प्रैक्टिस करते हैं डे बाय डे अपनी ओपीडीज में या फिर अपने क्लिनिक्स पे, तो हम लोग उसमें कहाँ, उसमें भी हम लोग लॉजिक का यूज़ करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम लोग लॉजिक का कोई यूज़ नहीं है, वो सिर्फ बुकिश चीज़ है। हम लोग अपनी प्रैक्टिस में भी बहुत जगहों पे हम लोग लॉजिक का यूज़ करते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि हमें नहीं पता होता कि हम लॉजिक का यूज़ करें, लेकिन हम करते हैं। ओके, वही चीज़ है ना इसमें दी हुई है, ठीक है। तो कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, तो उसमें पहला है कि कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को है ना मतलब है ना और ढूंढने में या कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करने में या आ, अलग करने में, ठीक है। पहली चीज़ तो मैं बता देता हूँ कि कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स क्या होते हैं। देखो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स जो होते हैं ना वो जनरल सिम्टम्स होते हैं, ठीक है। जनरल सिम्टम्स जो होते हैं जो कि पर्टिकुलर जनरल सिम्टम्स होते हैं या फिर जो पर्टिकुलर सिम्टम्स से अलग किए हुए सिम्टम्स होते हैं बाय लॉजिकल प्रोसेस, ठीक है। ऐसा कहा था स्टुअर्ट क्लोज ने। मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो मान लीजिए आपने केस टेकिंग की, ठीक है, तो आपको है ना डिफरेंट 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 है ना पर्टिकुलर सिम्टम्स मिल गए, ठीक है। उन पर्टिकुलर सिम्टम्स में आपने है ना ये चीज़ देखी कि एक चीज़ है, ये चीज़ तो मुझे भैया हर जगह मिल रही है, है ना, मतलब यार ये चीज़ तो मुझे है ना हर जगह सेम मिल रही है उस केस में, तो वो उसका एक कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम हो गया, ठीक है, कि ये चीज़ तो होनी ही होनी है, मतलब ये चीज़ हर एक उसके सिम्टम में कॉमन है। मान लो बर्निंग आपने देखा कि उसकी सारी कंप्लेंट्स में बर्निंग मिल रही है, तो ठीक है बर्निंग। मान लो उसकी सारी कंप्लेंट्स में आपको देखा कि प्रोस्ट्रेशन एक ऐसी चीज़ है जो कॉमन मिल रही है, तो वो जो प्रोस्ट्रेशन है वो इसका एक कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। बर्निंग जो है इसका एक कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, है ना। या फिर जो है कोई भी है ना मतलब है ना इस तरह ऑफेंसिव स्मेल इसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, ऑफेंसिवनेस इसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, ठीक है। तो वो है कि कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स जो हम लोग क्या होते हैं कि जो हम लोग पर्टिकुलर सिम्टम्स से है ना लॉजिकल प्रोसेस के थ्रू जो है ना मतलब कुछ सिम्टम्स को अलग करते हैं, उनको कहते हैं कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम। और इसी प्रोसेस में हम लोग लॉजिक का यूज करते हैं उनको अलग करने में कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को, ठीक है।
और यही पूरा इसमें दिया गया है। और इसमें वही चीज़ है कि इसमें लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग चाहिए होती है, है ना, और पेशेंट की टोटलिटी बनाते वक्त तभी हम लोग जो है कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को अलग कर सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल भी है इसमें दिया हुआ है, तो वो एग्जाम्पल भी जैसे मैंने समझा दिया था, लेकिन फिर से मैं समझा देता हूँ। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल में दे रखा है कि जितने भी पर्टिकुलर सिम्टम्स है पल्सेटिला के, वो अग्रवेट होते हैं वार्म रूम में और अमेलोरेट होते हैं ओपन एयर में, ठीक है। तो हमने ये चीज़ जानी कि जो अग्रवेशन इन वार्म रूम है वो इसका एक कीनोट सिम्टम है या फिर एक कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, है ना, कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम या कैरेक्टरिस्टिक जनरल है पल्सेटिला का, ठीक है। तो इसी तरीके से दूसरा हम लोग है ना कहाँ पे एनालॉजी के यूज़ करते हैं, जैसे कि पैथोलॉजिकल यूनिटी ऑफ सिम्टम, यानी कि जो आ, हम लोग सिम्टम्स लेते हैं वो उसका एक पैथोलॉजिकल, उसका एक कंबाइंड फॉर्म में एक कि हाँ इसकी क्या पैथोलॉजी है उसको फॉर्म करने के लिए हम लोग है ना लॉजिक का यूज़ करते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि कैसे, ठीक। तो देखो डिजीज जो होता है ना, डिजीज क्या होता है, डिजीज जो होता है वो हम लोग सिम्टम से ही पता करते हैं कि भाई क्या डिजीज है, ठीक है। तो डिजीज क्या है, डिजीज कुछ नहीं है, सिर्फ जो पैथोलॉजिकल अबनॉर्मेलिटी है, ठीक है। सो लॉजिकली अगर हम बात करें तो डिजीज जो कुछ नहीं है वो एक पैथोलॉजिकल यूनिटी है सिम्टम्स की, यानी कि हम सारे जो सिम्टम्स हैं उनको हम लोगों ने है ना एक पैथोलॉजिकली है ना कंबाइन किया एंड then फिर जो है हमने उसको एक नाम दिया कि ये ये डिजीज है, ये पर्टिकुलर ये डिजीज है, ये पर्टिकुलर ये डिजीज है, इसी तरीके से, ठीक है। तो जो फिजिशियन होता है वो ईच सिंगल पैथोलॉजिकल सिम्टम जो होता है पेशेंट में उसको कलेक्ट करता है with the help of inductive method, ठीक है। और ही is logic, और फिर क्या आता है कि फिर वो उसको लॉजिकली कंबाइन करता है, है ना, और एक जनरल हेडिंग में फिर उसको बताता है कि हाँ ये जो है इस डिजीज का डायग्नोसिस है या फिर ये डिजीज ये है। यानी कि फिजिशियन ने क्या किया कि भाई बहुत सारे बहुत सारे है ना उससे सारे पूछे तो उसने सारे सिम्टम्स जो बताए उन सभी पैथोलॉजिकल सिम्टम्स को जो है फिजिशियन ने जो है कलेक्ट किया थ्रू इंडक्टिव मेथड, और फिर पर्टिकुलर प्रमाइस से होते हुए एक जनरल कंक्लूजन पे, जनरल इन्फ्रेंस पे आया कि भाई ये जो इन सभी सिम्टम्स से मुझे ये चीज़ मालूम चलती है कि इस इंसान को टीबी है, इस इंसान को कैंसर है, इस इंसान को डायरिया है, इस इंसान को जो भी है डिजीज़, ये पर्टिकुलर डिजीज़ है, और उसने डायग्नोसिस ऑफ that disease बनाया, ठीक है। ये अब नेक्स्ट लाइन में क्या है कि देखो अगर हम जो है हर सिम्टम को अलग अलग है ना कंसिडर करेंगे तो ना तो हम डिजीज को डायग्नोज कर पाएंगे, है ना, ना ही जो है हम उसकी होम्योपैथिक रेमेडी है ना फाइंड कर पाएंगे, ठीक है। अब मान लो जैसे कि कोई एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कोई पेशेंट जो है वो कंप्लेन करता है कि भाई उसको कफ है, चेस्ट पेन है, और जो वो सुबह है ना कफ है, चेस्ट पेन है, है ना, और सुबह के मतलब जो है सुबह नहीं सॉरी शाम के टाइम पे जो है उसका टेम्परेचर हाई हो जाता है, उसको वेट लॉस हो रहा है। तो अगर हम लोग हर सिम्टम को जो है एक एक करके मतलब है ना ट्रीट करने की कोशिश करेंगे, अलग अलग देखेंगे, तो भाई हम लोग है ना डिजीज़ को डायग्नोस नहीं कर पाएंगे कि इसको क्या डिजीज़ है। मतलब ये कि हम लोग कफ को अलग है ना ले रहे हैं कि भाई ठीक है कफ है इसको, तो हमने फिर कफ को लेके ना इसको मेडिसिन देनी शुरू कर दी। या चेस्ट पेन है तो भाई हमने चेस्ट पेन को लेके अलग है ना मेडिसिन देनी शुरू कर दी, वेट लॉस है उसको लेके अलग है ना कंसिडर शुरू कर दिया। तो अगर हम लोग इंडिविजुअल अप्रोच दिखाएंगे तो फिर हम लोग प्रॉपर होम्योपैथिक रेमेडी है ना सिलेक्ट कर ही नहीं पाएंगे और प्रॉपर डायग्नोसिस बना ही नहीं पाएंगे, ठीक। क्योंकि डिजीज़ जो होती है उसमें बहुत सारे सिम्टम्स जो होते हैं वो because मैंने बहुत सारे डिजीज़ में जो भाई सिम्टम्स है ना कॉमन कॉमन भी होते हैं। मान लो किसी में एक डिजीज़ है उसमें भी कफ है, दूसरी डिजीज़ है उसमें भी कफ है, तीसरी डिजीज़ है उसमें भी कफ है, भाई कफ तो बहुत सारी में होता है। तो अगर हम लोग ऐसे इंडिविजुअल अप्रोच रखेंगे तो हम लोग पर्टिकुलर रेमेडी सिलेक्ट ही नहीं कर पाएंगे जो प्रॉपर से मिनिमम होगी, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि जब हम लोग उसको जो सारी जो सिम्टम्स हैं उसको एक कलेक्टिव फॉर्म में लेते हैं, ठीक है, तो फिर हम लोग है ना ये अगर ये जो सारे सिम्टम्स है cough, chest pain, evening rise of temperature, weight loss, जब हमने इसे कलेक्टिव फॉर्म में लिया है ना, एक साथ में मिला के देखा, तो हमने ये चीज़ है ना डायग्नोस किया वहाँ पे कि भाई ये चीज़ तो ट्यूबरकुलोसिस है, ठीक है। तो ये एक -inductive logic ही है। कैसे? देखो हमने क्या किया, हमने हर सिम्टम को एक पर्टिकुलर प्रमाइस माना है ना, और फिर जो है उसके बेसिस पे हम लोग एक जनरल इन्फ्रेंस पे आए है ना, लॉजिक का यूज़ करते हुए कि जो है ये एक ट्यूबरकुलोसिस है, ठीक है, ये कंडीशन, ठीक है। सेम इसी तरीके से है ना कि अगर हम लोग एक सिम्टम पे बेस्ड ऑन अगर हम लोग एक सिम्टम पे सूटेबल होम्योपैथिक रेमेडी है ना सिलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जो ड्रग पिक्चर बनाई गई है होम्योपैथिक मटेरिया मेडिका में वो सिंगल सिम्टम पे नहीं बनाई गई है, ठीक है। वो जैसे कि क्या रहता है कि भाई जैसे हमने आ, कोई भी मेडिसिन पढ़ी तो मेडिसिन में कोई एक सिम्टम थोड़ी ना होता, मेडिसिन में तो उसके हर तरीके के सिम्टम होते हैं, उसके मेंटल होते हैं, फिजिकल होते हैं, जीआईटी के होते हैं, है ना, मतलब हर तरीके के सिम्टम होते हैं, मेल फीमेल है ना, एक्सटर्नल सब पूरा होता है ना। तो हम लोग एक एक सिम्टम पे तो नहीं वो करते ना, और ड्रग मटेरिया मेडिका में एक एक सिम्टम तो नहीं दे रखा, उसमें क्या दे रखा है, उसमें एक ही मेडिसिन में बहुत सारे सिम्टम्स है ना दे रखे होते हैं जो कि पेशेंट है ना बताता है, ठीक है। तो उन्हीं सारे सिम्टम्स को हम लोग जब है ना लॉजिकली कंबाइंड करते हैं तब जाके हमें वो रेमेडी ये चीज़ हमें मिलती है। यानी कि हम लोग है ना जैसे मेडिसिन में देखते नहीं मटेरिया मेडिका में मेडिसिन में कि हाँ ठीक है इसमें ये है, ये है, ये है, ठीक है, ये तीन चीज़ें हमें जो है कॉमन मिल गई हैं कि ये तीनों चीज़ें करेक्टरिस्टिक इसमें है। Then फिर है ना हम लोग ये आ, मतलब सॉरी then फिर हम लोग है ना इस चीज़ को फाइनलाइज करते हैं कि हाँ भाई ये मेडिसिन है इसकी, क्योंकि ये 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 सिम्टम, ये पांच सिम्टम जो है करेक्टरिस्टिक सिम्टम इस मेडिसिन के इस पेशेंट से मैच हुए हैं, तो ये इसकी आम मेडिसिन है, ठीक है। मुझे मालूम है हो सकता है कि कुछ लोगों को मेरा पढ़ाना थोड़ा सा जल्दी का लग रहा हो, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मतलब मैं थोड़ी स्पीड मेंटेन इस वजह से करूँ ताकि बहुत ज़्यादा लंबा टाइम ना खींचे, जिससे आपका टाइम वेस्ट हो, ठीक है।
तो इसी तरीके से जो हमारा ऑब्जर्वेशन है और इन this manner bye हम by our observation collection of particular facts we construct, ठीक है। तो इसी बेसिस पे, इसी मैनर में जो आ, हम लोग जो सभी इंडिविजुअल कैरेक्टर्स को है ना मतलब है ना कंबाइन करके देखते हैं, है ना, तो ये भी जो है और मतलब एक है ना डायग्नोसिस बनाते हैं, तो ये भी एक -inductive logic है, ठीक है। और यहाँ पे भी हमने लॉजिक यूज़ किया। चौथा है टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स में जब हम लोग टोटलिटी बनाते हैं तो वहाँ पे भी हम लोग है ना लॉजिक का यूज़ करते हैं। कैसे? देखो टोटलिटी, पहली चीज़ तो हम लोग ये जानते हैं कि टोटलिटी ऑफ सिम्टम क्या है। तो टोटलिटी ऑफ सिम्टम क्या है कि वो एक न्यूमेरिकल टोटलिटी नहीं है कि भाई हमने जो है ना कि मतलब दस सिम्टम दिए तो हमने दस सिम्टम को मतलब जो है भाई दस सिम्टम दिए तो है ना दस सिम्टम को है ना एडअप करके जो भाई हमने टोटलिटी बना ली, नहीं, ठीक है। टोटलिटी क्या है? टोटलिटी जो है वो एक कलेक्शन है इंडिविजुअल सिम्टम्स का जो कि लॉजिकली रिलेटेड होते हैं ईच अदर से and stand forth as an individuality, ठीक है। टोटलिटी ऑफ सिम्टम क्या होता है? जब भी हम लोग किसी पेशेंट की टोटलिटी बनाते हैं ना तो हम लोग उसके सारे पे, सारे सिम्टम्स कंसिडर नहीं करते ए से लेकर जेड तक। हम लोग उसमें से वो जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम उठाते हैं, है ना, या कैरेक्टरिस्टिक जनरल उठाते हैं, पी क्यू आर एस उठाते हैं, है ना, एंड उन सिम्टम्स के बेसिस पे हम लोग है ना एक कंबाइंड इमेज फॉर्म करते हैं, ड्रग पिक्चर फॉर्म करते हैं, है ना। Then हम लोग उसे कहते हैं उसकी टोटलिटी, ठीक है। तो सिंपल सी चीज़ यही है कि टोटलिटी बनाते वक्त हम लोग लॉजिक का यूज़ करते हुए कॉमन सिम्टम्स को अलग छोड़ देते हैं और जो उसके पेक्यूलियर है ना पी क्यू आर सिम्टम होते हैं ना, पेक्यूलियर क्वालिटेटिव है ना, रेयर जो है और जो है एस से क्या था, एस तो मुझे याद नहीं है, जो भी है, ठीक है। तो वो जो है ना मतलब सिम्टम्स होते हैं, है ना, तो वो उन सिम्टम्स को हम लोग है ना कंबाइन करते हैं एंड then उसकी टोटलिटी बनाते हैं, ओके। तो वहाँ पे हम लोग है ना लॉजिक का यूज़ करते हैं। Then फिर आगे क्या है, और then फिर ये है this is a logical process. ये जो टोटलिटी बनाने की चीज़ है वो एक लॉजिकल प्रोसेस है, है ना, लॉजिकल प्रोसेस है ऑफ आइसोलेटिंग द डेग की मतलब हम लोग है ना उसमें से इंपॉर्टेंट कॉमन सिम्टम्स या इंपॉर्टेंट पी क्यू आर एस को अलग निकाल रहे हैं, है ना, है ना, और अनकॉमन सिम्टम्स को अलग, है ना, इस तरीके से कॉमन सिम्टम्स को अलग कर रहे हैं, अनकॉमन सिम्टम्स को अलग कर रहे हैं लॉजिकली, एंड then उससे हम लोग उसकी टोटलिटी बना के उसको एक होम्योपैथिक रेमेडी है ना प्रॉपर प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक होम्योपैथ जो होता है वो लॉजिक का यूज़ करता है इन प्रिस्क्राइबिंग द रेमेडी, ठीक है। Then फिर क्या है, इंडिविजुअलाइजेशन में हम लोग है ना लॉजिक का यूज़ करते हैं। अब भाई हम लोग देखते हैं कि हम लोग जो है इंडिविजुअलाइजेशन जो है उसमें है ना लॉजिक का यूज़ कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिए कि पहली चीज़ तो इंडिविजुअलाइजेशन होता क्या है। इंडिविजुअलाइजेशन ये चीज़ होती है कि एक पर्सन दूसरे पर्सन से अलग कैसे है, उस प्रोसेस को कहते हैं हम लोग है ना इंडिविजुअलाइजेशन।
ठीक है। तो इंडिविजुअलाइजेशन में कैसे, पहली चीज़ तो ये है कि इंडिविजुअलाइजेशन जब हम लोग करते हैं तो हम लोग है ना तीन स्टेप में करते हैं, तीन चीज़ें देखते हैं। पहला स्टेप क्या है इंडिविजुअलाइजेशन का? पहला स्टेप ये है कि एग्जामिनेशन ऑफ पेशेंट। अगर हम लोग किसी को इंडिविजुअलाइज कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें उसका एग्जामिनेशन करना होगा, ठीक है। तो एग्जामिनेशन करते वक्त हम लोग ये देखते हैं कि ये करते हैं कि हम लोग जो भी मरीज है ना सिम्टम दे रहा होता है तो हम लोग जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं उसको लेस इंपॉर्टेंट देते हैं, है ना, और जो पर्टिकुलर सिम्टम्स होते हैं, जो मतलब उसके कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स होते हैं ना, है ना, उनको हम लोग है ना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। पहली चीज़ तो हमें उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक। और दूसरी ज़्यादा हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस कैसे देते हैं हम लोग उसके बारे में जानते हैं। ज़्यादा इंपॉर्टेंस हम लोग ऐसे देते हैं कि हम लोग जो पेक्यूलियर सिम्टम्स होते हैं ना या कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होते हैं उसको हम लोग पहली चीज़ तो कंप्लीट सिम्टम के फॉर्म में है ना उसको बनाते हैं। अब कंप्लीट सिम्टम क्या होता है वो मैं बता देता हूँ। एक कंप्लीट सिम्टम वो होता है जिसमें चार चीज़ें होती हैं, लोकेशन, सेंसेशन, मोडालिटीज़ और कॉन्कोमिटेंट्स। ये चार चीज़ें मौजूद होती हैं तब वो पर्टिकुलर सिम्टम बनता है। तो जो हमारा पर्टिकुलर जो हमारे कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स होते हैं उनको हम लोग अलग करते हैं और इन कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि ये कंप्लीट सिम्टम में बदलते हैं। जैसे कि मान लो कि है ना उसने बताया कि उसको दर्द जो है कल रात से है, ठीक है डॉक्टर साहब कल रात से मुझे बहुत दर्द हो रहा है, ठीक। तो हमने ये चीज़ देखी, ये उसका एक कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, ठीक है, मेरे जो है कल से यहाँ नीचे की तरफ से दर्द हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग है ना सबसे पहली चीज़ तो ये पूछेंगे दर्द हो रहा है या फिर गैस बन रही है जो भी, तो हम लोग सबसे पहले लोकेशन पूछेंगे कि ठीक है पेट में भी हो रहा है तो पेट में एग्जैक्ट किस जगह है ना, एग्जैक्ट लोकेशन पूछेंगे, है ना। फिर उसके बाद है ना कौन से हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन में हो रहा है, फिर उसके बाद है ना सेंसेशन पूछेंगे कि अच्छा ये बताइए कि दर्द जब महसूस हो रहा है तो आपको किस तरीके का महसूस हो रहा है, सेंसेशन पूछेंगे। Then फिर उसकी मोडालिटीज़ पूछेंगे कि है ना कि ये बताइए कि जब वो दर्द हो रहा है वहाँ पे तो वो किस टाइम हो रहा है और किस टाइम ज़्यादा होता है किस टाइम कम होता है ये, है ना। और इसके साथ वहाँ पे कॉन्कोमिटेंट्स पूछेंगे कि जब ये दर्द होता है उसके साथ आपको है ना कुछ और चीज़ भी महसूस होती है कि जब ये दर्द आता है तो ऐसे ऐसे करके जो हम लोग उसका जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है उसको कंप्लीट सिम्टम के फॉर्म में कंबाइन करेंगे और मतलब है ना बनाएंगे, ठीक है। तो ये है सबसे पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या होता है? सेकेंड स्टेप ये होता है कि स्टडी ऑफ केस। हमने पेशेंट का एग्जामिनेशन कर लिया, पेशेंट ने हमें सिम्टम बता दिया, हमने लिख लिया। दूसरा स्टेप क्या है? दूसरा स्टेप है स्टडी ऑफ केस। अब स्टडी ऑफ केस क्या है? स्टडी ऑफ केस में कि जो उसने बता दिया अब हम लोग है ना उसको स्टडी करेंगे, देखेंगे कि भाई क्या है। तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, जो कि पेशेंट का केस है ना, पेशेंट की जो डिजीज पिक्चर है उसको हम लोग मटेरिया मेडिका की ड्रग पिक्चर से है ना कंपेयर करेंगे और ये देखेंगे कि सिमिलर कहाँ मिल रही है, मतलब पेशेंट के सिम्टम सबसे ज़्यादा किस ड्रग में मैच कर रहे हैं, ठीक है।
तो वो है स्टडी ऑफ केस में। तीसरा स्टेप क्या होता है इंडिविजुअलाइजेशन का? तीसरे स्टेप में हम लोग करते हैं कि finding finding out the one, मतलब जो है ना कि कौन सी रेमेडी है वो सबसे ज़्यादा सिमिलर है, ठीक है। तीसरे स्टेप में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग वो मोस्ट सिमिलर ड्रग है ना मतलब सिलेक्ट करते हैं जो कि पेशेंट से मतलब है ना पेशेंट से सिमिलर है, और विद दी हेल्प, किसकी हेल्प से सिलेक्ट करते हैं, with the help of repertorization. Repertory की मदद से है ना, या रिपर्टराइजेशन की मदद से हम लोग है ना ये सिलेक्ट करते हैं कि हाँ एग्जैक्ट यही सिमिलिमम है इस पेशेंट की रेमेडी है, है ना, पेशेंट की डिजीज़ की, ठीक है। तो जितने भी ये स्टेप हैं, ठीक है, तो इन सभी स्टेप में जो है लॉजिक का एक बहुत बेहतरीन तरीके से है ना यूज़ किया गया है, ठीक है। और expertise in this field come only by practice, यानी कि ये जो एप्लीकेशन ऑफ लॉजिक है, है ना, या फिर एप्लीकेशन ऑफ लॉजिक है, इसमें जो एक्सपर्टीज है ना वो सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस से ही आएगी। यानी कि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आप उतना ज़्यादा लॉजिक को है ना मतलब है ना अपने प्रिस्क्रिप्शन में अप्लाई कर पाओगे, एंड आपका प्रिस्क्रिप्शन जो होगा वो उतना ज़्यादा अच्छा होगा। याद रखिए जो हमारे पाइनियर्स थे उन्होंने बेस्ट से बेस्ट केसेस ठीक किए थे। कैसे? क्योंकि उन्होंने क्या था कि अपनी होम्योपैथिक नॉलेज के साथ उन्होंने अच्छा एप्लीकेशन ऑफ लॉजिक किया था अपने हर प्रिस्क्रिप्शन में। ओके, तो ये चीज़ थी। देन फिर जो है हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है आर्ट ऑफ जनरलाइजेशन, ठीक है। तो आर्ट ऑफ जनरलाइजेशन में क्या है कि जो होम्योपैथ है वो है ना जब केस टेकिंग करता है तो वो क्या करता है कि वो जनरल सिम डिडक्ट करता है जनरल सिम्टम्स को from the data collected from the patient, ठीक है। यानी कि जब जो फिजिशियन होता है जब वो केस टेकिंग करता है तो उसमें जितने भी सारे कलेक्टिव सिम्टम्स आते हैं उसमें जो है जनरल सिम्टम्स या फिर कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स जो होते हैं उनको अलग करता है, है ना, with the help of logic, और जो है कॉमन सिम्टम्स को अलग कर देता है, ठीक है। ओके, तो वो कैसे करता है? वो लॉजिक की हेल्प से करता है। देन सिक्स पॉइंट है generalising the mental state of the patient, ठीक है, कि मतलब पेशेंट की जो जो फिजिशियन होता है वो जब पेशेंट की मेंटल स्टेट पता करता है या फिर उसको डिसाइड करता है तो उसमें भी आ, वो लॉजिक का यूज़ करता है। कैसे? देखो, it is this is most, ये सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है कि पेशेंट की मेंटल स्टेट को जनरलाइज करना, ठीक है। तो इसके लिए क्या चाहिए होगा? इसके लिए जो फिजिशियन होता है ना उसको काफ़ी ज़्यादा मतलब है ना प्रिसाइज होना होता है, ठीक है, ठीक है। This demand the exercise of the highest intellect of the physician, यानी जो फिजिशियन है उसको मतलब बहुत ज़्यादा है ना अच्छे तरीके से ना प्रिसाइज और एक अच्छा ऑब्जर्वर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि um, ये सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट है। It is In most cases, sorry, uh, in most difficult cases of nervous and mental disease, the physician must be trained psychologist and a logician. ठीक है, यानी कि जो कई सारे ऐसे डिफिकल्ट केसेस आते हैं मेंटल और नर्वस इलनेस के, उसमें क्या रहना चाहिए कि जो फिजिशियन है ना उसको एक अच्छा साइकोलॉजिस्ट भी होना चाहिए। जैसे कि हम लोग है ना जो हमारी Homeopathy है उसमें हम लोग है ना साइकोलॉजी भी पढ़ते हैं। जैसे कि आपको ये चीज़ मालूम भी होगा, ये चीज़ हो सकता है आपसे है ना organon के वाइवा में भी पूछ दिया जाए, अगर वाइवा लेने के लिए जो एक्सटर्नल है उसको माने तो वो ये पूछ सकता है कि अच्छा ये बताओ कि organon का कंप्लीट नेम क्या है। तो लोग तो यही कहते हैं कई बार कि organon of medicine, नहीं, जो organon का कंप्लीट नेम है वो है organon of medicine and homeopathic philosophy and psychology. ठीक है, तो organon में हम लोग साइकोलॉजी भी पढ़ते हैं, तो वही है कि फिजिशियन जो है उसको एक ट्रेंड साइकोलॉजिस्ट और एक लॉजिशियन भी होना चाहिए, यानी कि उसको लॉजिक का यूज़ करना अच्छे से आना चाहिए, तभी वो जो है ना उस अच्छा जो डिफ़िकल्ट मेंटल इलनेस का या फिर जो है नर्वस का केस होगा, नर्वस प्रॉब्लम्स का, तो उसको अच्छे से समझ सकेगा। तो ये वो है इसमें। ठीक है, then है law of causation. Law of causation का मतलब ये है कि देखो साइंस ये चीज़ बिलीव करती है कि कोई भी अगर चीज़ हो रही है ना तो उसका कोई कॉज होता है। ठीक है, तो जितनी भी डिजीज़ हो रही है हमारी बॉडी में है ना, उनका भी इसका मतलब है ना एक कॉज होगा। तो हम लोग जो उस कॉज को पता करते हैं, ठीक है, उस कॉज को आइडेंटिफाई करते हैं कि जो बेसिक कॉज क्या है डिजीज़ का, है ना, तो उसमें क्या जो होता है उसमें भाई फिजिशियन को लॉजिक का ही यूज़ करना पड़ता है, लॉजिकल एनालिसिस करना पड़ता है। ठीक है, जो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है वो क्या है, वो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में हम लोग क्या करते हैं कि रिमूवल करते हैं of the miasmatic cause of the disease, है ना, ना कि सिर्फ है ना कोई बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म का। ठीक है, तो सिंपल सी चीज़ यही है ना कि हमें जो भी क्योर के लिए, अगर हम क्योर के लिए जा रहे हैं तो फिजिशियन को जो है ना एक लॉजिक का यूज़ करते हुए उसको किस कॉज की वजह से हो रहा है हमें वो पता लगाना आना चाहिए। ठीक है, तो ये है इसमें लॉ ऑफ कॉजेशन में। आगे ये है कि inductive method is a inductive method in science is a cumulative and evolutionary. This logic has to be applied by the homeopathic physician at each and, मतलब सिंपल सी चीज़ है ये कि होम्योपैथिक फिजिशियन जो है उसको हर एक स्टेप पे जो है मतलब है ना -inductive logic को है ना अप्लाई करना आना चाहिए, है ना। जो हमारे पाइनियर्स थे उनके जो प्रिस्क्रिप्शंस थे उन्होंने उन सभी प्रिस्क्रिप्शंस में है ना लॉजिक का यूज़ किया है ना, और लॉजिक का यूज़ करते ही है ना पेशेंट की सफरिंग को दूर किया। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल कंपैरिजन से है ना टोटलिटी बनाने से है ना काम नहीं चलेगा, है ना, हमें लॉजिक का अच्छे यूज़ करना आना चाहिए। खाली मटेरिया मेडिका का मैकेनिकल कंपैरिजन करने से काम नहीं चलेगा, यही सब मैंने दे रखा है, ठीक है। ओके then फिर जो है अगर हम है ना इसमें आगे जाते हैं तो नेक्स्ट जो है पार्ट टू शुरू होता है जिससे एफोरिज्म शुरू होते हैं, ठीक है। तो जो इसका पार्ट टू है वो है हम लोग जो है अगली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर इसके बाद भी आपके कोई डाउट्स हो तो आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड अगर आपकी कोई भी क्यूरीज है तो आप या तो फिर मेरे से जो मेरा टेलीग्राम चैनल है the HOMEO MEDICOS, आप मुझसे उस पर पूछ सकते हैं। एंड जो इसका पीडीएफ है बुक का वो आपको मेरे Telegram channel the HOMEO MEDICOS में मिल जाएगा। Okay, so thank you.